नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। साल 2023 में कुल चार ग्रहण लगेंगे। जी हां, आपको बता दें कि वैशाख अमावस्या पर सूर्य ग्रहण के बाद अब जल्द चंद्र ग्रहण लगने वाला है। साल का पहला चंद्र ग्रहण वैशाख पूर्णिमा यानी कि बुद्ध पूर्णिमा पर लगेगा। आपको बताएं कि वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है। पुराणों के अनुसार जब राहु चंद्रमा और ग्रसित करते हैं तब चंद्र ग्रहण का संयोग बनता है। सूर्य और चंद्र ग्रहण से पहले सूतक काल लगता है। चंद्र ग्रहण से पहले लगने वाले सूतक की अवधि को अशुभ माना जाता है। आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण का समय, सूतक काल कब से शुरू होगा और साल का पहला चंद्र ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा। साल का पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 शुक्रवार को रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा और इसकी समाप्ति देर रात एक बजे होगी। ये उपछा चंद्र ग्रहण होगा और इस दिन वैशाख माह की पूर्णिमा भी है, जिसे बुद्ध पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। चंद्र ग्रहण का परामग्रस्त समय रात दस बजकर तिरपन मिनट पर है और चंद्र ग्रहण का सूतक काल नौ घंटे पहले से शुरू हो जाता है। लेकिन साल का पहला चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। जी हाँ, इसलिए यहाँ इसका सूतक काल सामान्य नहीं होगा। उपछाया की अवधि चार घंटे पंद्रह मिनट चौंतीस सेकंड्स। उपछाया चंद्र ग्रहण की परिमाण शून्य पॉइंट नौ पांच ये उपछाया चंद्र ग्रहण है, यानी चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया सिर्फ एक तरफ रहने के कारण ये ग्रहण हर जगह नहीं देखा जा सकेगा। साल के पहले चंद्र ग्रहण का असर Europe, Asia, Australia, Africa, Antarctica, Prashant Antarctica और हिंद महासागर पर ही रहेगा। जी हाँ, तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।